जटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान एक बहां के बाद इंडोनेशिया द्वारा पाम ओयल का निर्यात खोले जाने और केंदे सरकार द्वारा सोया बीन और सूरिय मुक्ही तेल को आयाद कर्ष से मुक्त करने से खादय तेल की कीम्तों में कमी आही है वहीं राची में दो दिन में ही पाम, सोयाबीन और सरसो के तेल 8 रुपे प्रती लिटर तक सस्ते हो गए हैं। वहीं कीमत अधिक होने से जिमान में कमी की वज़े से भी कीमते घटी हैं। अभी पाम और सोया ओयल के भाव 15 रुपे लिटर तक सस्ते हो चुके हैं। सरसो तेल 10 रुपे लिटर तक घट गया है। एक्सपर्ट का कहना है कि सप्लाई बढ़ने से देश में खादय तेलों के दाम आगे भी घटने की संभावना है। इंडोनेशिया से 2 लाक टन कच्चा पाम और को भारत के लिए रवाना हो चुकी है। इस हफते के आखरी तक पहुँच जाएगी। जानकारों का कहना है कि इस वर्ष देश में सरसो का उत्पादन अच्छा है और 20 सस्ते हुए है। उभोकता मांग भी घटी है। सरसो तेल के भाव 4-5 दिनों में 3 रुपे तक और भी घट सकते हैं। हाला कि जून मध्या में आचार बनाने में तेल की खपत बढ़ेगी और मांग भारी निकल सकती है। इसे में उमीद ये भी है कि भाव में तेजी आ सकती है। वहीं बजार जानकारों का कहना है कि सरकार ने क्रूट सोयाबीन और सूर्य मुखी तेल पर इंपोर्ट ड्यूटी और एग्रिकल्चर इंफ्रा डेवलेप्मेंट सेस्ट पर छूट का एलान किया है। ड्यूटी मुक्त आयात की सीमा 20 लाख मेट्रिक टन तेल प्रतिवर्श रखी गई है। इंडोनेशिया से आयात शुरू होने से भाव गिरे हैं। आयात पर लगबर 6-7 रुपए प्रति लीटर लगता है। वहीं खपत कमजोर रही तो भाव और घट सकते हैं।